राधे राधे मित्रों, पितृपक्ष शुरू हो चुका है। ये समय है अपने पितरों को धन्यवाद करने का, उन्हें संतुष्ट करने का और उनका श्राद्ध करने का। आज हम आपके लिए यहाँ पर लेकर आए हैं जानकारी श्राद्ध कैलेंडर की, यानी कि इस पितृपक्ष के किस दिन किस समय पर किसके लिए श्राद्ध हमें करना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले ये श्राद्ध का दिन है पूर्णिमा का श्राद्ध, जो होगी 24 नौ 2018 दिन सोमवार को, और समय शुरू होगा सात बजकर के अठारह मिनट सुबह के बाद। दूसरे दिन का श्राद्ध यानी प्रतिपदा का श्राद्ध होगा 25 नौ 2018 मंगलवार को, शुरू होगा सुबह आठ बजे के बाद। तीसरे दिन यानी द्वितीया का श्राद्ध होगा 26 नौ 2018 बुधवार को, शुरू होगा सुबह आठ बजकर के संतावन मिनट के बाद। तृतीया का श्राद्ध होगा 27 नौ 2018 गुरुवार को और शुरू होगा नौ बजकर के तीन मिनट के बाद। चतुर्थी का श्राद्ध 28 नौ 2018 शुक्रवार को होगा और ये शुरू होगा प्रातः आठ बजकर के पैंतालीस मिनट के बाद। पंचमी का श्राद्ध 29 नौ 2018 शनिवार को आठ बजकर के चार मिनट सुबह के बाद शुरू होगा। षष्ठी का श्राद्ध होगा 30 नौ 2018 दिन रविवार को सात बजकर के चार मिनट सुबह के बाद। सप्तमी का श्राद्ध एक दस दो हजार अठारह सोमवार को पूरा दिन रहेगा, तो तिथि पूरे दिन है, आप कभी भी कर सकते हैं। अष्टमी का श्राद्ध होगा दो दस दो हजार अठारह मंगलवार को और ये भी पूरा दिन रहेगा। नवमी का श्राद्ध तीन दस दो हजार अठारह बुधवार को पूरा दिन तिथि रहेगी, तो आप पूरे दिन कर सकते हैं। दशमी का श्राद्ध चार दस दो हजार अठारह यानी गुरुवार को, ये तिथि भी पूरे दिन रहेगी, तो आप पूरा दिन श्राद्ध कर सकते हैं। एकादशी का श्राद्ध भी पांच दस दो हजार अठारह को यानी दिन शुक्रवार को जो होगा वो पूरे दिन रहेगा। द्वादशी का श्राद्ध छह दस दो हजार अठारह शनिवार को, जो समय है वो होगा दोपहर चार बजकर के इकतालीस मिनट तक। त्रयोदशी का श्राद्ध सात दस दो हजार अठारह रविवार को दोपहर दो बजकर के तीन मिनट तक करना है। चतुर्दशी का श्राद्ध आठ दस दो हजार अठारह सोमवार को सुबह ग्यारह बजकर के बत्तीस मिनट तक हमें कर लेना है। चतुर्दशी का श्राद्ध बेसिकली शस्त्र दुर्घटना आदि से जिन व्यक्तियों की मृत्यु होती है उनके लिए भी किया जाता है इस दिन श्राद्ध। तो ऐसे लोगों के लिए श्राद्ध ग्यारह बजकर के बत्तीस मिनट से पहले आपको कर लेना है।
अमावस्या का श्राद्ध 8/10/2018 दिन सोमवार को प्रातः ग्यारह बजकर बत्तीस मिनट के बाद शुरू होगा, तो ग्यारह बजकर के बत्तीस मिनट के बाद ही अमावस का श्राद्ध करें। पितृ विसर्जन भी इसी दिन सायंकाल होगा। तो ये था श्राद्ध कैलेंडर। हम आशा करते हैं ये जानकारी आपके लिए उपयोगी होगी। नमो नारायण।